Hi guys, welcome to BE BANKER। स्वागत है आपका आज की क्लास में, आज की वीडियो में। मैं हूं प्रीति मैम और आज मैं लेकर के आ गई हूं आपके लिए एक और नई जबरदस्त वाली क्लास। क्या होने वाली है भैया आज की क्लास, चलिए जल्दी से जान लेते हैं। आज पढ़ेंगे बेसिक्स इंग्लिश की सीरीज में गोइंग टू के प्रयोग। किसके प्रयोग पढ़ रहे हैं? गोइंग टू के प्रयोग पढ़ रहे हैं। जी हाँ, काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है, दूसरे शब्दों के साथ मिलकर के काफी ज्यादा यूजफुल इसका इस्तेमाल हो जाता है। तो चलिए जान लेते हैं, शुरू करते हैं आज की क्लास। उसके पहले अगर चैनल पर नए हैं, पहली बार इस क्लास को देख रहे हैं, तो जल्दी से कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब। सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकॉन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि जब भी हमारी कोई नई क्लास आए सबसे पहले आपको पता लग जाए। आप सीधे सीधे हमसे जुड़ सकते हैं इस व्हाट्सएप नंबर के जरिए हमारी बुक्स, हमारी ई बुक्स, हमारी पेड कोर्सेज के बारे में जानने के लिए, साथ ही साथ ये वाली क्लास, इसके जैसी ढेरों क्लास डायरेक्टली अपने मोबाइल तक पाने के लिए आप कर सकते हैं हमें किसी भी सोशल मीडिया साइट्स पर फॉलो। तो चलिए शुरू करें आज की क्लास। तो सबसे पहले जानेंगे गोइंग टू का क्या मतलब होता है। गोइंग टू का मतलब होता है करने जा रहा हूं, करने जा रहा है, करने जा रही है या करने जा रहे हैं। क्या मतलब हुआ? करने जा रहा हूं। किसी वाक्य में क्या दिखेगा आपको? करने जा रहा हूं, करने जा रहा है, करने जा रही है या करने जा रहे हैं। गोइंग टू किसी काम को करने के लिए अगर आपके मन में प्लान हो तो इस्तेमाल करते हैं। मन में प्लान है कि भविष्य में ये वाला काम जो है करेंगे तो गोइंग टू का इस्तेमाल होता है। कैसे? किसी काम को करने के लिए अगर आपके मन में प्लान हो तो, यानी कि भविष्य की बात यहाँ पे हम लोग कर रहे हैं। तो एग्जाम्पल के तौर पर देखिए, I am going to leave smoking, मैं धूम्रपान छोड़ने जा रहा हूं। अभी नहीं छोड़ा है, है ना, अभी नहीं छोड़ा है, लेकिन छोड़ने वाला हूं, छोड़, छोड़ने जा रहा हूं। मतलब मेरा प्लान है, मेरे मन में है कि फ्यूचर में जो है मैं छोड़ दूंगा। I am going to leave smoking, मैं धूम्रपान छोड़ने जा रहा हूं। तो किसका इस्तेमाल किया हमने? गोइंग टू का इस्तेमाल किया। अब एग्जाम्पल के आप यहाँ पे स्ट्रक्चर देख लीजिए। आज हम लोग गोइंग टू का इस्तेमाल is am are के लिए पढ़ रहे हैं, is am are के लिए पढ़ रहे हैं। क्लियर? कैसे? देखिए कैसे इस्तेमाल करेंगे। या तो रहेगा is going to, am going to, are going to, साथ में लग जाएगा वी वन, वर्ब का पहला फॉर्म। एग्जाम्पल देखिए, I am going to leave, मैं छोड़ने जा रहा हूं। I am going to leave, I am going to leave. Clear है? अब is am are going to, I am going to leave smoking, आपने जोड़ दिया अदर वर्ड, यानी कि ऑब्जेक्ट आ गया यहाँ पे। ऑब्जेक्ट क्या है? स्मोकिंग ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट की तरह यहाँ पे एक्ट कर रहा है। I am going to leave smoking, मैं धूम्रपान छोड़ने जा रहा हूं। देखा कैसे अदर वर्ड्स ऐड कर दिया तो कैसे बन गया, I am going to leave smoking. बढ़ते हैं आगे, किसके साथ इस्तेमाल हो सकता है? सबके साथ। I, you, we, they, ही, शी, इट और किसी भी नाम के साथ गोइंग टू का इस्तेमाल हो सकता है। कैसे इस्तेमाल होगा? एम के साथ आई के लिए इस्तेमाल होगा, आर के साथ यू, वी, दे के साथ के लिए इस्तेमाल होगा, इज के साथ ही, शी, इट और किसी भी नाम के लिए इस्तेमाल होगा। क्लियर है यहाँ तक? तो चलिए अब देर किस बात की, एग्जाम्पल से जान लेते हैं इसके और प्रयोग। I am going to participate, मैं भाग लेने जा रहा हूं। I am going to participate, मैं भाग लेने जा रहा हूं। स्कूल में कोई कंपटीशन हो रही है, कॉलेज में कोई कंपटीशन हो रहा है, I am going to participate, मैं भाग लेने जा रहा हूं। I am going to participate, I am going to participate in this competition, मैं इस प्रतियोगिता में भाग लेने जा रहा हूं। I am going to participate in this competition, मैं इस प्रतियोगिता में भाग लेने जा रहा हूं। We are going to complain, हम शिकायत करने जा रहे हैं। We are going to complain, हम शिकायत करने जा रहे हैं। सिंपल हो गया। इसके साथ देखिए, they are going to buy, वे लोग खरीदने जा रहे हैं। They are going to buy, वे लोग खरीदने जा रहे हैं। They are going to buy a new house, वे लोग एक नया घर खरीदने जा रहे हैं। आप यहाँ पे क्या कर रहे हैं? ऑब्जेक्ट मेंशन कर रहे हैं। They are going to buy a new house, वे लोग एक नया घर खरीदने जा रहे हैं। अब देखिए, गोइंग टू ऐसा कोई काम जो आप शुरू करने जा रहे हैं या ऐसा कोई काम जो आप आरंभ करने वाले हैं, यह भविष्य को सूचित करता है। क्या दिखा रहा था अभी वाक्य? कि कोई काम आप शुरू करने या तो जा रहे हैं या कोई आरंभ करने जा रहे हैं, कोई काम आप स्टार्ट करने वाले हैं, मतलब ये आने वाले भविष्य को दिखा रहा है। आप आने वाले भविष्य के बारे में बात कर रहे हैं, है ना। ये सारे वाक्य से हम लोग को यही समझ में आया। तो चलिए और एग्जाम्पल देखते हैं। They are going to lose, वे लोग हारने जा रहे हैं, वे लोग हारने वाले हैं या वे लोग हारने की राह पर हैं। बात सेम है तीनों वाक्य में, ध्यान दीजिए। वे लोग हारने जा रहे हैं, क्या बात कर रहे हैं? भविष्य की बात कर रहे हैं। वे लोग हारने वाले हैं, ये भी भविष्य की बात हो रही है। वे लोग हारने की राह पर हैं, मतलब निकल गए, हारने की राह पर हैं, है ना। क्या दिखा रहे हैं? भविष्य दिखा रहे हैं। They are going to lose. Clear है? अब देखिए अबाउट और गोइंग, अबाउट टू और गोइंग टू में क्या फर्क होता है? फर्क होता है दोनों चीजों में, क्योंकि कई बार लोगों को लगता है कि अबाउट टू और गोइंग टू, अरे दोनों तो सेम ही चीजें हैं, लेकिन अबाउट टू जो है वो नियर फ्यूचर को दिखाता है, निकट भविष्य को दिखाता है। किसको दिखाता है? नियर फ्यूचर, निकट भविष्य को। लेकिन गोइंग टू क्या दिखाता है? भविष्य, मतलब थोड़ा सा और, और थोड़ा सा बढ़ करके, है ना, भविष्य दिखाता है। इसको वृहद रूप में भविष्य को दिखाता है ये। क्लियर है? देखिए, PM Modi is about to come here this evening. PM Modi आज शाम यहां आने वाले हैं। इस एग्जाम्पल को देखिए, तो इस एग्जाम्पल में हमने अबाउट टू का प्रयोग किया है, नियर फ्यूचर, आज शाम की बात हो रही है। PM Modi is about to come here this evening, आज शाम की बात हो रही है। लेकिन अगर हमें प्रयोग करना हो गोइंग टू का तो कैसे करेंगे? PM Modi is going to visit Indore next week. देखा, अगले सप्ताह, भविष्य की बात, अगले सप्ताह पीएम मोदी जो हैं अगले हफ्ते इंदौर आने वाले हैं या इंदौर के दौरे पर जाने वाले हैं, ठीक है। PM Modi is going to visit Indore next week. समझ में आया अबाउट टू गोइंग टू का डिफरेंस क्या होता है? अब समझ में आ जाएगा कहां इस्तेमाल करना है। It is going to be tough, ये मुश्किल होने जा रहा है। It is going to be tough, ये मुश्किल होने जा रहा है या ये मुश्किल होने वाला है। It is going to be tough. Mohan is going to leave drinking, Mohan शराब छोड़ने जा रहा है। Mohan is going to leave drinking, Mohan शराब छोड़ने जा रहा है। Mona is going to tile her kitchen, Mona अपनी रसोई में टाइल लगाने जा रही है। Mona is going to tile her kitchen. यहाँ पे देखिए टाइल हर किचन का मतलब ही हो गया कि टाइल लगने वाला है किचन में। भाई मोना अपनी रसोई में टाइल लगाने जा रही है। Mona is going to tile her kitchen. Clear है? इसके साथ ही आप सबके लिए है होमवर्क, क्योंकि होमवर्क बहुत जरूरी होता है। कॉन्सेप्ट समझ में आने के बाद जब आप होमवर्क बनाते हैं तो आपकी लर्निंग में लग जाता है ठप्पा, यानी कि स्टैंप लग जाता है, तो तैयारी जो है ना बिल्कुल पक्की वाली हो जाती है। मैं गरीबों की मदद करने जा रहा हूं, इसका वाक्य यानी कि इसका अनुवाद इस्तेमाल करना है गोइंग टू को और लिखना है आंसर में, कमेंट सेक्शन में आंसर लिखना है। क्या लिखना है? गोइंग टू का इस्तेमाल करके मैं गरीबों की मदद करने जा रहा हूं, गोइंग टू का इस्तेमाल करके आपको आंसर लिखना है कमेंट सेक्शन में। क्लियर? तो क्लास कैसी लगी? अच्छी लगी ना? जल्दी से कर दीजिए लाइक और कर दीजिए शेयर, और नहीं किया है अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब तो किस चीज का इंतजार कर रहे हैं? जल्दी से कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब। और अगर आपके पास भी ऐसे कोई वाक्य हैं जिनमें आपको लग, ऐसे कोई शब्द हैं जिनमें आपको लगता है कि कंफ्यूजन होती है, समझ नहीं आता कब कहां कैसे इस्तेमाल करें, तो मुझे कमेंट करके बताइए, बहुत जल्द उसकी भी क्लासेस लेकर के आऊंगी। क्लियर? इसके साथ ही आप सबके सामने है भारत का एक लौता मिनी spoken english course, जिसको आप प्यार से छोटू spoken english course भी बुला सकते हैं। अब क्या है भाई इस कोर्स में? इस कोर्स में हमने अपनी रिसर्च में, पिछले दो सालों की रिसर्च में पाया है कि अगर आप सारे तरह के वाक्यों को अनुवाद करना सीख लें, उनका स्ट्रक्चर जान लें, याद कर लें, रट लें, चाहे जैसे भी हो, सीख लें, याद कर लें, रट लें, लिख के प्रैक्टिस करें, जैसे भी हो, तो आप अंग्रेजी बोलने में सक्षम हो जाते हैं, समर्थ हो जाते हैं। आप आराम से वाक्यों को कन्वर्ट करके, अब हिंदी वाले वाक्यों को अगर आप कन्वर्ट कर लें अंग्रेजी में तो फिर क्या देर लगेगी अंग्रेजी बोलने में? बिल्कुल नहीं लगेगी। तो ये कोर्स जो है आपको यही सिखाता है, यही कराता है। दुनिया में कोई भी वाक्य हो, इस कोर्स को करने के बाद आप आराम से याद करने के बाद, प्रैक्टिस करने के बाद आप आराम से उसको अनुवाद कर पाएंगे। तो फिर अंग्रेजी बोलने में कौन रोक, रोकेगा आपको? कोई नहीं रोक सकता है ना। तो जल्दी से ये कोर्स ऑलरेडी आ चुकी है, अगर आपको अभी तक नहीं मिली है तो आपको करना क्या है बता रही हूं। साथ ही इसके ऊपर बेस्ड ई बुक भी आ चुकी है जिसमें 160 प्लस पेजेस हैं, हर तरह का वाक्य, उसका एग्जाम्पल, उसके structure, rules and what not, ये सारी चीजें हैं।
इस ई बुक में भी, ठीक है। तो ये कोर्स और ये ई बुक अगर आपको अभी तक नहीं मिली है तो करना क्या है, जो नंबर बताया था ना, आगे भी बताऊंगी, उस नंबर पर करना है आपको व्हाट्सएप मैसेज लिख करके मुझे मिनी spoken english course चाहिए, आपको यही लिख के भेजना होगा और उसकी ई बुक भी चाहिए। क्या लिख के भेजेंगे? मुझे मिनी spoken english course और उसकी ई बुक चाहिए, ये लिख के आप भेजेंगे तो आपको हमारी टीम द्वारा ये दोनों चीजें भेज दी जाएंगी। क्लियर है? इसके साथ ही बहुत जल्द लॉन्च करने जा रही हूँ तीन किताबें बैक टू बैक। एक किताब होने वाली है हेल्पिंग वर्ब के ऊपर यानी कि सहायक क्रिया के ऊपर, एक होने वाली है डीएलएस यानी कि डेली लाइफ सेंटेंसेस के ऊपर, एक होने वाली है डीएलडब्ल्यू यानी कि डेली लाइफ वर्ड्स के ऊपर। ये तीनों ही चीजें ऐसी हैं जो नींव बनाती है आपकी अंग्रेजी की। तो तीनों चीजें माइलस्टोन साबित होने वाली हैं, गेम चेंजर साबित होने वाली हैं आपके अंग्रेजी learn करने में और बोलने के सफर में। तो आपकी फेवरेट कौन सी होने वाली है कमेंट करके मुझे जरूर बताइए। इसके साथ ही अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं हमारे premium WhatsApp spoken English course पे, तो इसकी इंक्वायरी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। इंक्वायरी में जो भी आपके दिमाग में सवाल आते हो ना कि क्या कोर्स है, कितने दिनों का है, ये सारी चीज़ें आप मैसेज करके पूछ सकते हैं। और इसकी अगली बैच कब शुरू हो रही है ये ज़रूर पूछ लीजिएगा। ये है बेसिक इंग्लिश ग्रामर कोर्स यानी कि ग्रामर की वही बेसिक वाली कोर्स जिसमें जीरो से ग्रामर सिखाया जाता है। जीरो से ग्रामर अगर आपने सीख लिया तो बड़ी सहूलियत हो जाती है, अंग्रेजी समझ आने लगती है, क्वेश्चंस बनने लगते हैं। फिर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करिए, बेसिक्स आना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो एडवांस नहीं समझ आएगा। एडवांस नहीं समझ आएगा तो क्वेश्चंस कैसे बनेगा। तो इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। और अगर आप आपके घर में बच्चे हैं तो आपको पता होगा कि बच्चों को ग्रामर सिखाना बच्चों का खेल नहीं होता, लेकिन अभी आसान है क्योंकि बी बैंकर लेकर के आया है basic English grammar for kids, जिसकी इंक्वायरी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। और अगर आप स्कूल जाने वाले बच्चे हैं, आपके बच्चे स्कूल जाते हैं, तो राइटिंग सेक्शन और ग्रामर सेक्शन से अगर आप भी परेशान हैं तो ये कोर्स कर सकते हैं। इस कोर्स में आपको राइटिंग कराया जाता है, that means essay writing, debate writing, letter writing, notice writing and what not, ये सारी चीजें, तो इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। और अगर आप वाकई एक सीरियस एस्पिरेंट हैं, जैसे किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो जिसमें अंग्रेजी पूछी जाती है, तो ये कोर्स बिल्कुल आपके लिए है, तो इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। इंक्वायरी करते वक्त ध्यान रखें, कोर्स का नाम लिख करके इंक्वायरी भेजें ताकि हमारे प्रतिनिधि आप तक सही समय पर सही जानकारी पहुंचा पाएं। जानकारी मिलने में फिर भी बारह से अड़तालीस घंटों का वक्त लग जाता है, तो कृपया प्रतीक्षा करें और अगर मैसेज कर दिया है तो निश्चिंत हो जाएं, आपको रिप्लाई जरूर जरूर मिलेगा। Clear? So yes guys, that's it for today. Thank you so much for watching. Be with Be Banker, empowering lives through knowledge. Thank you so much for watching. Stay tuned to Be Banker.